इसके बाद हम देखते हैं एक और महत्वपूर्ण न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, बहुत ही महत्वपूर्ण अभिक्रिया, जिसमें हम इसमें देखेंगे कि कार्बोनिल समूह, चाहे वो एल्डिहाइड हो अथवा कीटोन हो, इसमें अमोनिया तथा उसके व्युत्पन्नों का एडिशन किस प्रकार से होता है और हमें यहाँ पर किस-किस प्रकार के उत्पाद प्राप्त होते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखें कि अमोनिया की संरचना, तो अमोनिया एन एच थ्री है और यदि हम उसके डेरिवेटिव की बात करें तो यहाँ पर हम देखेंगे अमोनिया से जुड़ा हुआ एक हाइड्रोजन यदि अन्य समूहों के द्वारा प्रतिस्थापित हो जाए तो उसे हम कहेंगे अमोनिया के डेरिवेटिव। अब ये जो प्रतिस्थापित समूह है वह हाइड्रोजन हो सकता है या एल्किल समूह हो सकता है, हाइड्रोक्सिल समूह हो सकता है, या फिर यहाँ पर हाइड्रोजन समूह हो सकता है, तो या एमाइड समूह हो सकता है। तो जिस जिस प्रकार का व्युत्पन्न होगा उस उस प्रकार के हमें नए उत्पाद प्राप्त होंगे। यहाँ पर हम कार्बोनिल समूह और अमोनिया की क्रिया देखें सबसे पहले, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज होता है और ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज होता है। और यहाँ पर अमोनिया में यदि हम देखें तो अमोनिया में एक यदि हाइड्रोजन को अलग करें तो हाइड्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज होगा और बाकी का जो एन एच टू समूह है उस पर या कोई व्युत्पन्न समूह इससे जुड़ा हुआ है तो उस पर नेगेटिव चार्ज होगा। अब जैसे ही यहाँ पर एडिशन होगा तो हम जान समझ सकते हैं कि यहाँ पर हाइड्रोजन जो है वह ऑक्सीजन से जाकर जुड़ जाएगा, जबकि बाकी का जो एन एच टू समूह या व्युत्पन्न समूह होगा वह यहाँ पर कार्बन से जाकर जुड़ जाएगा। और इस तरह से यहाँ पर हम देखें कि जो संरचना प्राप्त होगी, जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन से एक यहाँ पर यदि दो एल्किल समूह भी हो सकते हैं यदि हम कीटोन लेते हैं, या फिर यहाँ पर हम एल्डिहाइड लेते हैं तो एक एल्किल समूह हो सकता है। साथ ही साथ यहाँ पर हम देखें कि जिस ऑक्सीजन से यदि कार्बन हाइड्रोजन जुड़ता है तो यहाँ पर ये OH समूह हो जाएगा, दूसरी ओर यहाँ पर बचेगा हमारे पास एन एच टू समूह या एन एच जेड समूह, जेड हमने डेरिवेटिव के लिए लिया हुआ है। लेकिन ये जो संरचना प्राप्त हो रही है हमें वो अभी स्थायी नहीं है। यहाँ पर जो कार्बन से जुड़ा जो हाइड्रोक्सिल समूह है वह तथा नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ एक हाइड्रोजन है, ये यहाँ से निकलकर वाटर मॉलिक्यूल के रूप में बाहर निकल जाते हैं और इस तरह से पुनः यहाँ कार्बन और नाइट्रोजन के बीच अब द्विबंध बन जाता है। तो जो फाइनल संरचना हमें प्राप्त होती है वो होगी कार्बन जिससे दो बंध जुड़े हुए हैं पहले से ही, जो एक दो एल्किल समूह भी हो सकते हैं या फिर एक एल्किल और एक हाइड्रोजन समूह हो सकता है। उसके बाद नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है द्विबंध के द्वारा और नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है एक हाइड्रोजन या फिर कोई अन्य प्रतिस्थापी समूह।
तो इस तरह से हम देखें कि इस प्रकार की जो बेसिक संरचना हमें प्राप्त हुई है, इसमें अब हम देखेंगे कि यदि जो नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन है या अन्य समूह होने पर हमें किस किस प्रकार का उत्पाद प्राप्त होगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सबसे पहले यदि यहाँ पर कार्बोनिल समूह से जुड़ा हुआ जो नाइट्रोजन है और उससे जुड़ा हुआ यदि हाइड्रोजन होगा तो इस संरचना को हम क्या कहेंगे? यदि यहाँ पर इस संरचना, ये संरचना बनती है तो इसे कहा जाता है इमीन। यदि हम उदाहरण लेते हैं कि कार्बन से जुड़ा हुआ एक मेथाइल समूह है, एक हाइड्रोजन है और नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ एक हाइड्रोजन समूह है, तो इसे हम कहेंगे एथेन इमीन। ये संरचना हमें प्राप्त होगी। दूसरी ओर यदि मान लीजिए यहाँ पर नाइट्रोजन से जुड़ा हाइड्रोजन एल्किल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित हो गया है, तो इस प्रकार की जो संरचना होगी तो इस संरचना को हम कहेंगे प्रतिस्थापित एमीन, या फिर हम कहेंगे इसे एल्किल। यदि यहाँ पर एल्किल समूह है तो इसे हम कहेंगे एल्किल इमीन। जिस भी प्रकार का वो प्रतिस्थापित समूह होगा, मेथिल समूह, एथिल समूह होगा। यदि मान लीजिए यहाँ पर मेथिल समूह है तो हम इसे कहेंगे मेथिल इमीन। यदि यहाँ पर एथिल समूह जुड़ता है तो हम उसे कहेंगे एथिल इमीन। और हम बता दें कि ये जो क्षारीय कंपाउंड है और इसे यहाँ पर शिफ बेस या शिफ रीजेंट भी कहा जाता है, और जिसे हम एल्डिहाइड तथा कीटोनों की पहचान के लिए इसका उपयोग करते हैं। इसी तरह से मान लीजिए अब ये जो नाइट्रोजन से जुड़ा हाइड्रोजन है एक हाइड्रोक्सिल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित हो जाए, तो इस प्रकार से यहाँ पर जो संरचना प्राप्त होगी उस संरचना को हम कहते हैं ऑक्सीम, और इस तरह से एक नया उत्पाद हमें प्राप्त होता है। अब मान लीजिए कि इस हाइड्रोजन को एक एमीन समूह से NH2 समूह के द्वारा हम प्रतिस्थापित कर दें, तो एमीन समूह के द्वारा जब हम प्रतिस्थापित कर देते हैं तो यहाँ पर आप संरचना देख रहे हैं, कार्बन से दो समूह जुड़े हुए हैं, इसके अलावा कार्बन से द्विबंध के द्वारा एक नाइट्रोजन जुड़ा हुआ है और नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है एक एमीन समूह NH2 समूह। तो ये जो कंपाउंड हमें प्राप्त होगा इसे हम कहेंगे हाइड्रोजोन। अब ये इसका कौन सा कंपाउंड होगा, ये कार्बन से जुड़े हुए जो एल्किल समूह या एल्किल हाइड्रोजन समूह होंगे इस पर डिपेंड करेगा। तो या हम इस जो हाइड्रोजोन है उसको हम हाइड्रोजीन का व्युत्पन्न भी मान सकते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन की संरचना होती है यहाँ पर NH2 NH2, और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो NH2 है उसके साथ दूसरा जो NH2 है तो उसमें से दोनों हाइड्रोजन यहाँ पर प्रतिस्थापित होकर कार्बोनिल समूह एल्डिहाइड या कीटोन समूह के द्वारा वहाँ पर अटैच हो जाते हैं। तो इस प्रकार का जो कंपाउंड मिलता है उसे हम कहते हैं हाइड्रोजोन।
अब इसी तरह से मान लीजिए यहाँ पर जो NH2 समूह जुड़ा हुआ है, नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ जो NH2 समूह है, इसमें जो एक हाइड्रोजन है उसे भी अब फिनाइल समूह के द्वारा वह प्रतिस्थापित हो जाए। तो इस तरह से ये जो संरचना हमें प्राप्त होगी उसे हम कहेंगे फिनाइल हाइड्रोजोन। और अब तीसरी और और ज़्यादा हम जटिल संरचना पर जा रहे हैं और देखते हैं कि यदि इस प्रकार जो फिनाइल हाइड्रोजोन हमें प्राप्त हुआ है, इसमें जो फिनाइल समूह है वह भी प्रतिस्थापित हो। मान लीजिए यहाँ पर टू पोजीशन और फोर पोजीशन पर यदि नाइट्रो समूह आ जाए, तब इसकी संरचना क्या होगी? तब इसकी संरचना होगी टू फोर डाईनाइट्रोफिनाइल हाइड्रोजोन। और आप जानते हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक रीजेंट है जिसका उपयोग हम कीटोनों के आइडेंटिफिकेशन के लिए करते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि हमें यहाँ पर भिन्न-भिन्न प्रकार के उत्पाद प्राप्त होते हैं। एक और उदाहरण देख लेते हैं। यहाँ पर यदि जो NH2 समूह है उसका एक हाइड्रोजन यदि एमाइड समूह CONH2 समूह के द्वारा प्रतिस्थापित हो जाए तो इस प्रकार का जो कंपाउंड प्राप्त होता है उसे हम कहते हैं सेमी कार्बेजाइड। और इस तरह से अब हम देख रहे हैं कि एक अमोनिया से व्युत्पन्न शुरू करके अमोनिया से एडिशन रिएक्शन शुरू कर, करें हम, और यदि अमोनिया के हाइड्रोजन को भिन्न-भिन्न समूहों के द्वारा प्रतिस्थापित करते जाएं और इस तरह से प्रतिस्थापित अमोनिया के द्वारा यदि हम एल्डिहाइड और कीटोनों की क्रिया कराते हैं तो हम देखते हैं कि हमें भिन्न-भिन्न प्रकार के उत्पाद प्राप्त होते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये प्रयोगशाला में रीजेंट के तौर पर उपयोग भी में लाए जाते हैं तथा इंडस्ट्रियल यूज़ के भी काफ़ी होते हैं।
सबसे पहले जानते हैं अल्कोहलों में अपचयन। अल्कोहल, फिनॉल तथा ईथर वाले अध्याय में भी हमने पढ़ा था कि जब एल्डिहाइड अथवा कीटोन का अपचयन किया जाता है तो ये अल्कोहल में परिवर्तित हो जाते हैं, जैसे कि सोडियम बोरोहाइड्राइड या लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का उपयोग कर सकते हैं या फिर इनका उत्प्रेरकीय अपचयन कर सकते हैं, जहां पर हम उत्प्रेरक के तौर पर निकिल, पैलेडियम, प्लेटिनम धातु का उपयोग करते हैं तथा इनकी उपस्थिति में जब एल्डिहाइड तथा कीटोन की क्रिया हाइड्रोजन गैस से कराई जाती है तो ये अपचयित हो जाते हैं तथा संबंधित उत्पाद देते हैं।
यहाँ पर हम बता दें कि जब एल्डिहाइड का अपचयन किया जाता है तो हमें प्राथमिक अल्कोहल प्राप्त होते हैं, जबकि कीटोन का अपचयन करने पर हमें द्वितीयक अल्कोहल प्राप्त होते हैं।
नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं देख लेने के बाद आइए अब हम एल्डिहाइड तथा कीटोनों की कुछ अपचयन अभिक्रियाएं, रिडक्शन रिएक्शंस के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं एक अपचयन अभिक्रिया जिसमें कि हम यहाँ पर जो अपचायक के तौर पर हाइड्रोजन का उपयोग करते हैं और यहाँ पर ये जो माध्यम रखा जाता है वह होता है क्षारीय, यानी कि पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में तथा ये जब हाइड्रोजन से क्रिया कराई जाती है एल्डिहाइड अथवा एसीटोन की, तो यहाँ पर प्राप्त होते हैं हमें एल्केन। और ये एल्केन बनाने की एक महत्वपूर्ण विधि है और इस अभिक्रिया को कहा जाता है वोल्फ किशर अभिक्रिया और ये महत्वपूर्ण नेमिंग रिएक्शन में से है और इसके द्वारा हम एल्डिहाइड तथा कीटोन से एल्केन प्राप्त करते हैं। और यहाँ पर हम देखें कि जो अभिक्रिया पूरी कराई जाती है उसमें वो विलायक के तौर पर यहाँ पर एथिल, एथिलीन ग्लाइकॉल का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर हम देखें चाहे एल्डिहाइड का उपयोग करें या फिर हम एसीटोन का उपयोग करें, यहाँ पर ये अपचयन के पश्चात हमें एल्केन देते हैं। अब यहाँ पर एल्डिहाइड, यदि हम यहाँ पर एसिटल्डिहाइड लेते हैं तो निश्चित रूप से यहाँ पर हमें दो कार्बन वाला एथेन प्राप्त होगा और यदि यहाँ पर हम एसीटोन लेते हैं तो एसीटोन में तीन कार्बन है, तो यहाँ पर यहाँ अभिक्रिया के पश्चात, रिडक्शन के पश्चात हमें प्रोपीन प्राप्त होंगे। तो आइए अभी हम देखते हैं कि यहाँ पर जो अभिक्रिया होती है वह किस प्रकार से होती है। इसके बाद हम एक और अपचयन अभिक्रिया देखेंगे, लेकिन यहाँ पर हम देखें कि जो अपचायक है वो यहाँ पर जिंक अमलगम, जिंक मरकरी का जो अमलगम है वो लिया जाता है और साथ ही साथ यहाँ पर जो माध्यम रखा जाता है वह होता है अम्लीय, यानी कि यहाँ पर अभिक्रिया HCl अम्ल की उपस्थिति में कराई जाती है। यह भी अपचयन अभिक्रिया है, लेकिन यहाँ पर जो अभिकर्मक हैं वो अलग हैं और इस प्रकार से जो अभिक्रिया होगी इसके पश्चात भी हमें एल्केन ही प्राप्त होते हैं। लेकिन ये जो अभिक्रिया है चूँकि यहाँ पर अभिकर्मक अलग है और इसीलिए इस अभिक्रिया को क्लीमेंसन रिडक्शन या क्लीमेंसन अपचयन अभिक्रिया कहते हैं। तो यहाँ पर भी हम देखें कि एल्डिहाइड और कीटोन, जो अब की अपचयन के पश्चात हमें एल्केन देते हैं। और यहाँ पर जो, जो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो अपचयन होगा उसमें हमें करना ये है कि जो कार्बोनिल समूह है उसमें से ऑक्सीजन को वहाँ से हटाना है और यहाँ पर दो हाइड्रोजन जोड़ना है। तो ऑक्सी जो अपचयन की क्रिया ही हो, ऑक्सीजन का रिमूवल है ना, और हाइड्रोजन का एडिशन, तो वही यहाँ पर होती है। अब भाई समझते हैं कि यहाँ पर जो अभिक्रिया हो रही है वो किस प्रकार से होती है। तो हम जानते हैं जो कार्बोनिल कार्बन है उस पर पॉजिटिव चार्ज है, जबकि ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज है। अब यहाँ पर जो जिंक एमलगम जो लिया गया है, जो कि एक बहुत ही अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, तो यहाँ पर यह स्वयं ऑक्सीकृत होगा और यहाँ पर जिंक है, जिंक टू प्लस के रूप में ऑक्सीकृत होता है और यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन वह निष्कासित करता है और ये जो दो इलेक्ट्रॉन है वह कार्बोनिल कार्बन को प्राप्त हो जाते हैं और जिससे यहाँ पर हम देखें इस पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और जब साथ ही साथ जो ऑक्सीजन है उस पर नेगेटिव चार्ज है ही। तो अब यहाँ पर जो दूसरा अभिकर्मक हमने यूज किया है वह है अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और जिसका काम है प्रोटॉन देना। तो दो यहाँ पर हाइड्रोक्लोरिक जो मॉलिक्यूल है वह हमें दो प्रोटॉन देंगे और इनमें से दोनों प्रोटॉन एक कार्बन को मिल जाएगा जिस पर नेगेटिव चार्ज है और दूसरा ऑक्सीजन को मिल जाएगा जिस पर भी नेगेटिव चार्ज है। और इस तरह से यहाँ पर हमें संरचना प्राप्त होगी जिसमें कि कार्बोनिल कार्बन से एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, एक यदि एल्डिहाइड है यदि ये, तो यहाँ पर एक एल्की मूल, एल्किल मूलक और एक हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, साथ ही साथ यहाँ पर एक ओ एच समूह जुड़ा हुआ है। अब यहाँ पर जो OH समूह, हाइड्रोक्सिल समूह दिख रहा है उसके ऑक्सीजन पर लोन पेयर है और ये लोन पेयर ये दूसरे अम्ल के मॉलिक्यूल HCl के हाइड्रोजन यानी कि प्रोटॉन को दे देगा और उसके साथ एक बंध बना लेगा। तो इस तरह से हम देखें कि यहाँ पर पुनः ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और इस तरह यह पॉजिटिव चार्ज वाला ऑक्सीजन कार्बन ऑक्सीजन के बीच जो बंध का इलेक्ट्रॉन जोड़ा है उसे लेकर वाटर मॉलिक्यूल के रूप में बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ पर हम देखें यहाँ वाटर मॉलिक्यूल निकल गया है और पुनः जैसे ही वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकलता है कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। तो कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर है, इसलिए पुनः यहाँ पर जो जिंक का दूसरा एटम आएगा और यहाँ पर पुनः वह ऑक्सीकृत होकर इलेक्ट्रॉन जोड़े देगा, जिससे कार्बन पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। और यहाँ पर आप देखें कि पुनः जो HCl अम्ल से प्रोटॉन प्राप्त होगा और इससे जुड़ जाएगा ये कार्बन से, और कार्बन पर हो जाएंगे दो हाइड्रोजन CH2 समूह। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि जो हमें संरचना प्राप्त होगी उसमें कार्बन से दो हाइड्रोजन तो जुड़े हुए हैं, साथ ही साथ यदि इससे एक एल्किल समूह जुड़ा हुआ है, यदि हम एल्डिहाइड लेते हैं तो, और दूसरा हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, और इस तरह से हमें यहाँ पर प्राप्त होगा एल्केन या एथेन प्राप्त होगा दो कार्बन वाला। और इसी तरह से यदि हम यहाँ पर एसीटोन लेते हैं तो हमें वहाँ पर प्रोपेन प्राप्त होंगे। तो इस तरह से हम देखें कि दोनों ही क्लीमेंसन अपचयन है और दूसरा ही जो हम देख रहे हैं वो वोल्फ फिशर अपचयन, दोनों ही अपचयन अभिक्रियाएं हैं, लेकिन दोनों जगह पर हम देखें कि अभिकर्मक अलग-अलग हैं। यहाँ पर जो वुल्फ फिशर है वहाँ पर हम देख रहे हैं कि अभिक्रिया क्षारीय माध्यम में कराई जा रही है और साथ ही साथ जो रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पर यहाँ पर हाइड्रोजन का उपयोग किया गया है, जबकि क्लीमेंसन अपचयन में जो अपचायक है वह जिंक अमलगम है और साथ ही साथ जो माध्यम रखा गया है वहाँ पर एचसीएल का उपयोग किया जा रहा है, तो यह माध्यम अम्लीय होती है, लेकिन बनने वाले दोनों जो उत्पाद होंगे वो दोनों में समान होते हैं। तो हमें एल्डिहाइड और कीटोन के, के द्वारा हमें एल्केन प्राप्त होते हैं।